Direct video call kaise kare, मोबाइल phone se direct video call नहीं हो रहा है। दोस्तों आप सभी को पता है कि हमारे फ़ोन के अंदर एक डायलर होता है जिसे आप कॉल लगाते हैं, वहाँ पे एक video Call का ऑप्शन आता है ना, तो अगर आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो कैसे आप डायरेक्टली कॉल लगा सकते हैं। कई बार होता है कि वहाँ पे होती ही नहीं कॉल या फिर ऑप्शन नहीं शो करता है। तो इन सिचुएशन में कैसे आप सभी अपने जो है नॉर्मल फ़ोन से, इसके लिए आपको कोई भी व्हाट्सअप यूज़ नहीं करना है, कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ नहीं करनी है, जस्ट डिफ़ॉल्ट आपके डायलर फ़ोन डायलर होता है जो, उसी में आपको video Call के ऊपर क्लिक करें। और क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी मिलती है इसके अंदर, कोई भी लाइक लैग नहीं होती है और उसकी जो क्वालिटी होती है लाइक पिक्सल्स होते हैं बिल्कुल सही आती है video Call में ना। तो आपको क्या करना है, जस्ट आप इस वीडियो को देखें, मैं आपको स्टेप टू स्टेप गाइड कर देता हूँ कैसे आप सभी direct video call लगा सकते हैं। और ये चीज़ आप सभी फ़ोन्स के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि मेरे पास रियलमी या फिर ओप्पो का फ़ोन है तो ये सभी फ़ोन के ऊपर आप अप्लाई कर लो। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले देख लो जिनके में ऑप्शन आता ही और जिनके भी फ़ोन में यहाँ पे ऑप्शन तो आ जाती है बट वर्क नहीं करती या फिर कॉल होती नहीं है, तो आपको यहाँ पे स्टेप टू स्टेप फॉलो करना है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। आपका ऑप्शन भी आ जाएगा video Call का और video Call भी होएगी, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे video Call होए बट क्वालिटी सही ना है या फिर ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, ठीक है। सभी का सोल्यूशन एक है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, इस तरीके से मैं जो बता रहा हूँ वो आपको फॉलो करना है। नंबर एक चीज़, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आपके फ़ोन के अंदर सिम डला है और जिस व्यक्ति को आप कॉल लगा रहे हैं, दोनों के फ़ोन्स में सेम सिम होना चाहिए। पहले मैंने आपको बता दिया है क्योंकि झंझट नहीं कि भाई बाद में पता चला कि मैं किसी अदर कंपनी के सिम को कॉल कर रहा था, वो मत करना, ठीक है। तो यदि आपके पास जियो का सिम है तो उसके पास भी जियो का सिम होना चाहिए जो आपकी कॉल पिक करेगा। नंबर दो, आपको क्या करना है, इस तरीके से सेटिंग्स के ऊपर जाओ। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, तभी आपके फ़ोन में ऑप्शन भी आएगा और कॉल भी लगेगी। यहाँ पे जाने के बाद आपको जो है मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सेटिंग आनी चाहिए, मोबाइल नेटवर्क पे जाता हूँ, हाँ ठीक है। तो अभी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा इस तरीके से। देखो यहाँ पे आता है वोल्ट, ये अगर आपके फ़ोन के अंदर ऑफ है तो सबसे पहले इसको आप टर्न ऑन कर लो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टर्न ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है नेटवर्क प्रीफेड देखने को मिलेगा, ये देखो वाईफाई कॉलिंग, इसको आप इनेबल कर दो। वैसे अगर आप ऑफ होगा तो इसको आप इनेबल कर दो और ये बिना इंटरनेट के भी हो जाती है, ठीक है। ऑपरेटर video Call, इसको अभी आप इनेबल कर दें, ठीक है। और यहाँ पे देखो use five G for video calls voice call, तो ये भी आप इनेबल कर देना अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन है। नेक्स्ट, अभी आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के ऊपर या तो यहाँ से एयरप्लेन मोड को पाँच सेकंड के लिए ऑन करो या फिर आप यहाँ से जस्ट फॉर फाइव सेकंड के लिए अपने आप फ़ोन के अंदर जो है एयरप्लेन मोड को इनेबल करो। ये सारी सेटिंग मिलकर तभी आपके फ़ोन में जो है video Call हो पाएगी डायरेक्ट वाली, और ऑप्शन भी आएगा अगर आपके फ़ोन में ऑप्शन ही नहीं आता है video Call वाला, ठीक है। पाँच सेकंड होगी, इसको आप ऑफ कर दो। नेक्स्ट, आपको क्या करना है, इस तरीके से जाओ। सबसे पहले यहाँ पे मैंने जो आपको मोबाइल नेटवर्क के अंदर सेटिंग करवाई है वो सारी ही इनेबल कर लेना क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपको जाना है प्ले स्टोर पे, सर्च बार पे क्लिक करो, यहाँ पे लिखो गूगल डायलर। जो भी आपका डायलर है ना, तो वहाँ पे अपडेट आई होगी तो उसको अपडेट कर लो। बेसिकली सबके पास जो है गूगल डायलर है क्योंकि यहीं से सब video call and normal call करते हैं, तो इसको आप अपडेट कर लेना। एक्चुअली समटाइम क्या होता है, जैसे कि कोई एप्लीकेशन के अंदर बग चल रहा होता है यानी प्रॉब्लम चल रही होती है, तो उस सबको अपडेट करने के बाद वो प्रॉब्लम हट जाती है। तो आप क्या करना, फ़ोन डायलर जो भी है गूगल डायलर, उसको आप अप टू डेट कर लेना। देखो बेसिकली यहाँ पे जो गूगल डायलर है और जो नॉर्मल डायलर है ये डिफ़ॉल्ट ही मिलते हैं आपको फ़ोन के अंदर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से प्रेस एंड होल्ड करके रखो। यहाँ पे आपको एक आई का आइकन मिलेगा, ये देखो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, इसकी सेटिंग ओपन हो जाएगी। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगी, open, uninstall and force stop. तो सबसे पहले आप फोर्स स्टॉप, तो जैसे आप सभी इसको फोर्स स्टॉप कर देते हैं, नेक्स्ट आपको क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पे स्टोरेज एंड कैचेस देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको clear storage and clear cache देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आप क्लियर कैच करेंगे, पाँच सेकंड वेट करें। अब आपको यहाँ पे क्लियर स्टोरेज पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कर देंगे उसके बाद दोस्तों बैक करें। बैक करने के बाद यहाँ पे आपको जो मोबाइल डेटा एंड वाईफाई देखने को मिलेगा, इस तरीके से यहाँ पे आप जो है इस वाली सेटिंग को बैकग्राउंड डेटा, ये अगर आपने ऑफ करके रखी है तो इसको आप ऑन डेफिनेटली कर लो। गाइस तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.